नमश्कार सातियो आप सभीका आपके अपने यूटूब चैनल में बहुत-बहुत सागत करता हूँ सातियो आए सातियो मुबाइल से हार्मूनियम बजाना सीखते हैं और सातियो इस वीडियो मैं आपको बताऊँगा कि ये जो हर्मोनियम के जो बटन होते हैं इनकी फुल जानकारी में आपको देने वाला हूँ सुरोकी पहचान करना बहुत ही जरूरी होता है सुरोकी पहचान अगर आपको होगी तब ही आप कोई भी गीत किसी भी स्केल से निकाल सकते हैं कुछ शाती हमारे जल्दवाजी ये करते हैं कि उन्होंने बस हर्मोनियम खोला और साथ बटन सीख लिए और उसके बाद में वो दूसरे स्केल से कोई भी चीज निकालते हैं या रियाज करते हैं तो वो नहीं कर पाते हैं तो देखिए इस करीन पर आपकी नोटेशन आ गया है इस ये जो मैंने आपके सामने ये नोटेशन दिया है इसको आपको समझना है देखिए हर्मोनियम में मैं आपको बता दूँ कि हर्मोनियम में 36 प्लेस बटन होते हैं हर्मोनियम तीन पिरकार का होता है मंद्र सब्तक मध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् आतिया 36 इदर महीन अवाज और बरी का वाज होती है ठीक है जित्ता उबर को जाएंगे और कुछ एक दो बड़न एस्ट्रा और होते हैं अब सातियों बात आती है कि सबसे ज़्यादा हम गाना बजाना कहां करते हैं तीनों सब्सक्तक में तो वह हम करते हैं बीच वाले में ज लोगों का यही सा होता है पहली काली तो इसके हिसाब से सातियों एक सब्तक में देखिए उपर देखिए एक सब्तक में बारा बड़न होते हैं यानि के बारा स्वर होते हैं अब आज आप इसमें देख सकते हैं कि मैंने बारा तक की गिंती आप इसमें देख रहे हैं बारा ये सुद्ध ये मां ये तीब्रब म ये पां ये कोमल select search दखूर य 230 तक मेरे 12 बटन होते हैं यह और ये अगले वाये सबतक का ये तार सबतक का सा जाता हैं तो एक दो तीन चार पांट चैए साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तो अब देखिए मैंने आपको बता दिया नीच उपर मैंने दो दो रे के नीचे जो थोड़ा सा ये लकीर खिची हुई है रे पे और गा पे देखेंगे और आप धा पे देखेंगे और नी पे देखेंगे ये कॉमल बटनों पर होती है और तीबर मा के जो उपर बिंदी लगी होती है वो तीबर मा है चार कॉमल सौर होते हैं और एक तीबर मा होता है ठीक है तब ये बारा बटन मिलते है तो सबसे पहले आप गिंती के दुवारा देखिए कि एक नमबर पर हमारा अब इसके नीचे आई ये देखिए पहले सुद्ध सुरों के बारे में आपको बताते हैं कि साथ बटन सुद्ध गिंती के साथ से कौन कौन से नमबर पर आते हैं तो सा एक नमबर पर है रे थी नंबर पे है गा पांच नंबर पे है डा दस नंबर पे है और नी बारमिर नंबर पे है और यह तारसप तक का सा जाता है ठीक है जानिक है इसको आप ध्यान से समझ लिए समंझ लीजेगा नी, बारा, धा, दस, पा, आठ, मा, छे, गा, पांच, और रे, तीन, और सा, एक या तो आप इस तरीके से समझी है नहीं तो अब दूसरा तरीका आपको बताता हूँ सुद्ध रे का जो नीचे वाला बिटन है ये कॉमल रे होता है सुद्ध गा का जो नीचे वाला बिटन है ये कॉमल गा होता है और सुद्ध मा के जो उपर वाला बिटन होता है वो तीब्रमा होता है यानि कि तीब्रमा जो होता है वो सुद्ध मा से उपर वाला होता है ठीक है ये अब बात करते हैं ये सुद्ध धा है तो ये कॉमल धा है ये सुद्ध नहीं है तो ये कॉमल नहीं है अब बात करते हैं के अब देखिए एक नमबर पे, तीन नमबर पे, पाच नमबर पे, छे नमबर पे, आठ नमबर पे, दस नमबर पे, बारा नमबर पे ये तो आते हैं हमारे सुद्ध वाले स्वर अब जो कॉमल स्वर आते हैं उनको समझिए कॉमल स्वर आते हैं दो नमबर पे रे कॉमल चान नमबर पे गा कॉमल साद नमबर पे तीब्रमा नो नमबर पे धा कॉमल और ग्यारमे नमबर पे नी कॉमल इसको समझना आपको बहुत ही जरूरी है ठीक है अगर आपको हर्मोनियम सीखना है और आप हर्मोनियम सीखना चाहते है तो सबसे पहले आपको नंबर के द्वारा भी और इसके बटन के द्वारा भी आपको समझना होगा सरगम के द्वारा भी ठीक है तो सच से पहले जब हम रियाज करते हैं तो सुद्द बाले बटनों का करते हैं जो कि सा एक छोड़ देंगे रे फिर एक छोड़ देंगे गा गा के तुरंद बाद मा आता है फिर एक छोड़ करके पा फिर एक छोड़ करके धा फिर एक छोड़ करके नी और तारसब तक का सा तो ये सरगम कहलाता है सा सरज, रे रिसब, गागंदार, मा मद्यम, पा पंचम, धा देवद, ने निशाद ठीक है और ये तारसब्तक का सा ये इनके नाम है सुद्ध बटनोगे ठीक है अब साथियों बात आती है कि इनकी आवाज कैसे निकलती है बटनोगी तो देखिए अब आज बिलकुत सैम होती है आप दिहान से देखिए सैम का मतलब यह है जैसे ये उपर को जाएंगे देखिए समझ गए यानि कि जैसे आप उपर को जाएंगे इस तरीके से इसकी आवाज बढ़ती चली जाती है उपर ठीक है नीचे को आएंगे तो नीचे होती चली जाती है वाज इसकी समझ गए कहने का मतलब यह है कि जब हम एक छोड़ करके बजाते हैं तो हमें यह लगता है कि हम काफी उपर चले गए तो हम जब इसको गैप देते हैं एक सुरका तो इसकी जो अवाज है वो हम छोड़ देते हैं और यहां पर चले जाते हैं ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि सीधा सीधा हिसाब है कि जितना उपर कुट जाएंगे अवाज आपको जड़एगी जितना निज़े को आएंगे इतनी अवाज आपकी डाउन होगी ये समझिए और आपको एक तरीका और बता देता हूँ ये यसे ये मेरा सा है और ये रे है तो इस रे ये जो रे है सुद्ध वाला इसके ये कॉमल रे जो है इससे आधी अवाज इस रे की होती है अवाज नीचे होती है और इससे उपर होती है ठीक है इससे उपर होती है इससे नीचे होती है बैसे हिसाब सातियों सुद्ध मा से उपर जो ज़्यादा वाज होती है वो ती ब्रमा की होती है क्योंकि ये उपर वाला बटन है ठीक है सुद्ध धा से कम अवाज कॉमल धागे होती है ठीक है सुद्ध नी से कॉमल नी की अवाज कम होती है यह यह भी आपको समझना होगा अब देखिए अब आपको रियाज किस तरह से करना है सुर्प है अपना जो तुमारा सा है पहले इस पर अपनी अवाज मलाएं फिर रए पे अवाज मलाने की कोसिष कीजिए फिर गाप मलाने की कोसिष कीजिए फिर माप है, फिर पाप है, फिर धाप है, फिर नीप है, और फिर तारसब्तक के साप है ठीक है साथियो, किस तरह से देखे सारे गामा पाधा नीसा इसको आरो बोलते हैं, जब नीचे से उपर जाते हैं, इसको आरो बोलते हैं, आप आरो में चलेंगे सानी धापा मागरे साम समझ लिया ये और अगर आप फिर इसको आप इसकी अपनी अबाज इस पर मिलाइए और इसको रियाज को जादा सा जादा कीजी आपकी फिंगरी में जैबी तेज होगी उगलियों की सारे गामा पाइदा नी सा, सा नीधा पामा गारे सा समझ में आया आपकी ये बहुत ही जरूरी होता है जो मैंने आपको पूरे बीडियो में आपको बताया है कि इन बटनों को समझना बहुत ही जरूरी है इसका फाइदा क्या होगा अब इसको सा मान लिया मैंने अगर आप फिर याप इससे रियाज करेंगे तब भी 12 बटन होंगे यहां से लेकर के और यहां तर यह इस सा से और यह तार सब्टक का सा यहां से गिनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा ठीक है तो हमें जब यह पैचान होगी कि कौन सा बटन कौन से नंबर पह है तो उसको हम जल्दी पकड़ लेंगे पिर यहां से भी आप करेंगे तब भी जिसे भी आपको सा मानेंगे सोर्ब वही आएंगे, ठीक है तो चलिए वीडियो काफी लंबा हो जागा आप इस तरीकों को समझिए और रियाज कीजिए मिलते हैं ने इस्टे वीडियो में, नमस्कार